सननाटाज अचा गया, भीड की आवाज थी, भारत जोडो, भारत जोडो, भारत जोडो, और जो मेरे से बात करता था, उसकी आवाज में सुनता गया। हर रोज, सुबह 6 बजे से, रात 7-8 बजे तक, आम आदमी, गरीब, अमीर, बिजनसमेन, किसान, मजदूर, सब के आवाज, आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, आप, आप कल से रुके हैं, अब थोड़ा और रुक लाओ, 5-10 मिन रुक जाओ, तो, ये चलता गया, मैं बात सुनता गया, और फिर, मेरे पास एक किसान आया, और किसान ने हाथ में, रुई पकड़ी हुई थी, और उसने मुझे कहा, उसने मुझे कहा, मेरे आँख में देख कर, उसने मुझे अपना, वो रुई, रुई का बंडल दिया, और उसने कहा, राहुल जी, ये ही बचा है मेरे खेट का, ये ही बचा है, और कुछ बचा नहीं है, मैंने उससे जो, मैं नॉर्मली सवाल पूछता था, भाईया, आपको भीमा का पैसा मिला, वो पूछा, भीमा का पैसा मिला, वो पूछा, और किसान ने मेरा हाथ पक्रा, किसान मुझे कहता है, कि नहीं राहुल जी, मुझे बीमा का पैसा नहीं मिला, हिंदुस्तान के बड़े उद्योग पतियों ने, वो मुझसे छीन लिया, मगर इस बार, बड़ी अजीब सी चीज हुई, जब मैंने किसान को देखा, और वो मुझसे बोल रहा था, तो जो उसके दिल में दर्द था, वो मेरे दिल में आया, जो उसके आँखों में शरम थी, जब वो अपनी भीवी से बात करता था, वो शरम मेरे आँखों में आई, जब, हाँ, जब, जब, उसकी जो भूख थी, वो मुझे समझाई, और उसके बाद, यात्रा बिल्कुल बदल गई, मुझे भीड के आवाज नहीं सुनाई देती थी, मुझे सिर्फ उस रियक्ति के आवाज सुनाई देती थी, जो मेरे साथ बात कर रहा था, उसका दर्द, उसकी चोट, उसका दुख, मेरा दुख, मेरी चोट, मेरा दर्द बन लिया, भाई और बेनो, लोग कहते हैं, लोग कहते हैं, लोग कहते हैं कि ये, गेश है, कोई कहता है, ये अलग-अलग भाषाएं है, कोई कहता है, ये जमीन है, मिट़ी है, कोई.